नमस्कार, दो के दम में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ सुभाष गौड़। आज मेरे साथ हमारे संपादक हरीश असवाल भी पूछेंगे दो के दम में कैबिनेट मंत्री चंदन राम दास से खास बातचीत और उस बातचीत में आखिरकार जानेंगे कि एक महीने की सरकार में क्या बेहतर काम हुए और क्या सरकार आगे आने वाले समय में काम करेगी। पहले तो मंत्री जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद आपका।
आपके पास महत्वपूर्ण विभाग हैं और इन महत्वपूर्ण विभागों को किस तरीके से चलाएंगे और क्या रूपरेखा आने वाले भविष्य में आपको दिखती है इन विभागों में?
माननीय मुख्यमंत्री जी ने मुझे बहुत महत्वपूर्ण विभाग दिए हैं, जिसमें परिवहन, समाज कल्याण, लघु कुटीर उद्योग, खादी ग्रामोद्योग, अल्पसंख्यक कल्याण, छात्र कल्याण जैसे बहुत ही कल्याणकारी योजनाओं को संचालित करने के लिए मेरे पास विभाग हैं और लगभग एक माह हमको हो गया है। पहले तो मैंने पूरे विभागों की समीक्षा की है और एक सौ दिन का रोड मैप तैयार किया है कि हमको क्या-क्या काम सौ दिन के अंदर करने हैं और जो हमारा संकल्प पत्र है, जो हमारा दृष्टि पत्र है, उसको हमने क्रियान्वित करने का काम शुरू कर दिया है। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो परिवहन विभाग है, परिवहन विभाग की जो प्रमुख चुनौती अभी मेरे सामने है वो है चारधाम यात्रा। चारधाम यात्रा के लिए हम लगातार प्रयास कर रहे हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में भी उच्च स्तरीय बैठक हुई है। मैंने भी दो तीन बैठकें अपने परिवहन विभाग जो निजी वाहन स्वामी हैं, लगभग सोलह हजार गाड़ियां हम इस बार चारधाम यात्रा में चलाने जा रहे हैं, जिसके लिए हमने ग्रीन कार्ड व्यवस्था शुरू कर दी है। वेल फिटनेस वेल मेंटेन गाड़ी को हम इस बार रोड में चलाएंगे और चारधाम यात्रा को सुविधाजनक, निष्कंटक, ऐतिहासिक बनाने का हम प्रयास कर रहे हैं। दूसरा, मेरे पास समाज कल्याण जैसा बहुत महत्वपूर्ण विभाग है जिस पर हमने काम शुरू कर दिया है। माननीय मुख्यमंत्री जी की घोषणा थी कि हमारे जो सभी प्रकार के पेंशन हैं, वो चाहे विधवा पेंशन हो, चाहे विधवा पेंशन हो, चाहे दिव्यांग पेंशन हो, चाहे अन्य पेंशन हो, उनको हमने पंद्रह सौ रुपया करने का माननीय मुख्यमंत्री की घोषणा हुई थी और तीन दिन पहले मैंने इसका शासनादेश जारी कर दिया है। दूसरा, हमने ये भी घोषणा की थी कि हम वृद्ध को भी पेंशन देंगे तो वृद्ध वृद्धा को भी पेंशन देंगे और ये भी शासनादेश हमने जारी कर दिया है। और मैंने एससीपी, टीएसपी योजनाओं को तीन साल की योजनाओं का मैंने क्रियान्वित करने के लिए पूरे प्रदेश में अपने अधिकारियों को निर्देश दिए हैं, ताकि हम जो विशेष मात्राकरण योजना है हम उनको विभागों में कैसे लागू करेंगे, इसका मैंने काम शुरू कर दिया है। मैंने दिव्यांग को चार प्रतिशत आरक्षण का कोटा नौकरियों में जारी करने का सबसे पहले आदेश मैंने जारी कर दिया है। ऐसे बहुत से काम जो कुछ नीतिगत मामले भी थे उनको भी हमने शुरू कर दिया है। जो मेरे पास लघु और कुटीर उद्योग है, खादी ग्राम उद्योग है, उस पर मैंने पहले मेरे पास मात्र दो योजनाएं थी। एक थी प्रधानमंत्री स्वरोजगार योजना, एक थी हमारी मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना। मैंने कहा हमारे पास उद्योग विभाग में इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर है, अधिकारी हैं, क्यों ना हम नई योजनाएं शुरू करें। इस बार हमने ग्रोथ सेंटर की योजना शुरू करी है और इस बार मैंने वन डिस्ट्रिक्ट टू प्रोडक्ट पर काम करना शुरू किया है। प्रत्येक जनपद में जो महत्वपूर्ण दो उत्पाद हैं उन पर हम कुटीर उद्योग लगाएंगे, गृह उद्योग लगाएंगे, चाय की खेती को हम बढ़ावा देंगे। हमने चाय के क्षेत्र में कौसानी की बंद पड़ी चाय की फैक्ट्री को छः साल बाद शुरू करने का काम किया। मैं चंपावत की फैक्ट्री भी शुरू करा रहा हूँ, मैं गैरसैंण की फैक्ट्री भी शुरू करा रहा हूँ, मैं बेरीनाग की फैक्ट्री भी शुरू करा रहा हूँ। उससे क्या होगा, महिलाओं को रोजगार मिलेगा और हमारे बागान विकसित होंगे, हमारी चाय की खेती होगी, हमारे लोगों को रोजगार मिलेगा। और उससे एक फ़ायदा ये होगा कि कुटीर उद्योग तो चलेंगे ही चलेंगे। ये जो चाय है उससे न सुअर नुकसान करता है न उससे बंदरों नुकसान करता है। तो हमको कृषकों को आगे लाने के लिए जो सुअर और बंदरों की जो नुकसान से कृषकों को नुकसान हो रहा है उसको रोकने के लिए भी हमारे पास बहुत अच्छा साधन उपलब्ध है। मेरे वहाँ खड़िया संसाधन है और हम खड़िया को पल्पलाइजर के रूप में हम छोटे छोटी यूनिट लगाने का काम शुरू कर रहे हैं। मैंने अल्मोड़ा मैग्नेसाइट फैक्ट्री में एक पल्पलाइजर की फैक्ट्री लगाना शुरू कर दिया है, मशीनें भी शुरू हो गई। मैं नए उद्योग स्थापित करना चाहता हूँ, मैं गृह उद्योग स्थापित करना चाहता हूँ, मैं खादी और ग्रामोद्योग के माध्यम से लोगों को वहीं पर रोजगार देने का हम काम कर रहे हैं।
मंत्री जी, मैं आपको थोड़ा सा यहाँ रोकूंगा क्योंकि मेरे सवाल इन्हीं से जुड़े हुए हैं आगे भी। परिवहन निगम आपके पास है जो सबसे ज़्यादा घाटे पे है, उससे कैसे उबारेंगे आप?
देखिए, परिवहन निगम का जन्म घाटे से हुआ, उसके बावजूद भी परिवहन निगम ठीक ठाक चल रहा था, मगर जो ये कोरोना काल आया, कोरोना काल के कारण परिवहन निगम घाटे में है।
हम्म।
मगर मैं आपको सूचना देना चाहता हूँ कि 250 करोड़ रुपये हमको uttar pradesh से मिला और अभी-अभी माननीय मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जी के नेतृत्व में और uttar pradesh के माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में हमको 103 करोड़ रुपया आया है। हमने उससे एक काम किया है, एक तो घाटा उबारने में हमको सहूलियत हुई है, तीसरा जो हमारा तनख्वाह देने में छः छः महीने का जो बैकलॉग था, अब हमारा एक और दो महीने का बैकलॉग आ गया है। और जो दसों साल से हमारे रिटायर कर्मचारी थे, उनकी पेंशन देनी थी, उनकी ग्रेजुएटी देनी थी, और मैंने कुछ पैसों की व्यवस्था करके 2022 तक के सभी कर्मचारियों को पेंशन और ग्रेजुएटी का भुगतान करने का आदेश कर दिया है। अब रोडवेज को हम धीरे-धीरे घाटे से भी उबार रहे हैं और रोडवेज की आमदनी बढ़ाने के लिए भी मैं काम कर रहा हूँ। मैं इसलिए रोडवेज की आमदनी बढ़ाने के लिए हम इलेक्ट्रिकल बसों का हम सृजन करने जा रहे हैं। हम प्रत्येक जिला जन, जनपद स्तर पर और जहाँ जहाँ हमारे कस्बे हैं, जहाँ आबादी क्षेत्र हैं, वहाँ हम इलेक्ट्रिकल चार्जिंग स्टेशनों की हम स्थापना करने जा रहे हैं ताकि इलेक्ट्रिकल बसें आएंगी।
लेकिन सर, कर्मचारी तो अभी भी नाराज हैं, हड़ताल पे जाने की बात कर रहे हैं। क्या लगता है कि समन्वय नहीं बन पा रहा है सरकार और निगम कर्मियों का?
देखिए, कर्मचारियों की अलग अलग चीज़ें हैं। जो मुख्य चीज़ें होती हैं वो होती है तनख्वाह। अब हम तनख्वाह देने की स्थिति में हैं। कर्मचारियों के पुराने ड्यूज, अभी जो हमारे मृतक आश्रित कर्मचारी हैं उनकी भी दिक्कत है। मगर ऐसा है कि मैंने रोडवेज के जितने सात आठ यूनियन हैं, मैंने सबसे बात की है, सबकी बात सुनी भी है और मैं नहीं समझता हूँ कि अब कोई हड़ताल की बात करेगा और हड़ताल के लिए कोई उनके मुद्दे होंगे तो उनको भी सुलझाने का काम किया जाएगा।
अच्छा, जैसे कि आप कह रहे थे चार धाम यात्रा में हम बसों को लगाएंगे, बेहतर तरीके से लगाएंगे, लेकिन ये देखा जाता है कि चार धाम यात्रा में रोडवेज की बसें ज़रूर लग जाती हैं, लेकिन बकाया इतना ज़्यादा सरकार पे हो जाता है कि सरकार उसका वहन नहीं कर पाती और उसका कर्मचारियों को वेतन नहीं मिल पाता। आपने कहा कि ज़रूर हम वेतन देंगे, लेकिन अगर पिछले रिकॉर्ड को देखा जाए तो लगभग लगभग जो वेतन की कमी है वो सरकार ने उनका पेमेंट नहीं किया इस वजह से हुई है, या फिर चार धाम यात्राओं में जो बसें लगी थी उनका बकाया इतना ज़्यादा हो गया सरकार की कि वो भी सरकार अभी तक दे नहीं पाई।
मैं आपको जानकारी देना चाहता हूँ, चार धाम यात्रा में रोडवेज का ज़्यादा कंट्रीब्यूशन नहीं होता है, मात्र पचास बसें लगती हैं और इस बार मैं प्रयास कर रहा हूँ कि कम से कम सौ बसें लगें। रोडवेज की आमदनी अगर बढ़ानी होगी तो संसाधन बढ़ाने पड़ेंगे और चारधाम यात्रा यात्रा में निजी जो वाहन स्वामी हैं, जो हमारे बाहर से, जो अन्य राज्यों से हमारे वाहन आते हैं, जो पर्यटक आते हैं, उनसे यहाँ की आय होती है, न कि रोडवेज से। और मैं चाह रहा हूँ कि इस बार रोडवेज का भी कंट्रीब्यूशन चारधाम यात्रा में हो ताकि उनकी भी आमदनी बढ़े।
किराए बढ़ाने की भी बात हो रही है, तो क्या ये बोझ डालना ठीक होगा? अगर कोरोना का हवाला लेते हुए सरकार बोलती है कि हम दो साल से कुछ खास नहीं कर पाए, और ये बोझ जनता के ऊपर डालना ठीक होगा कि किराया बढ़ा दिया जाए?
देखिए, पिछले दो साल से कोरोना के कारण परिवहन सेक्टर वास्तव में दिक्कत में रहा है।
जी।
यद्यपि सरकार ने, माननीय धामी जी ने बहुत मदद करने की कोशिश करी, हमने छः महीने का टैक्सी भी माफ़ किया, फिटनेस भी माफ़ किया, हमने दो हज़ार रुपया ड्राइवर कंडक्टर को देने का हमने प्रयास किया, मगर फिर भी जो डीजल और पेट्रोल के दाम अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में बढ़े हैं, उनके कारण महंगाई वास्तव में हो रही है और लगातार यूनियनों की और वाहन स्वामियों की मांग हो रही है कि किराए बढ़ाए जाए। मगर चूँकि हमने एक कमेटी बना रखी है चार अधिकारियों की और एसटी की बैठक में ये मामला मेरे पास आएगा और मैं प्रयास करूंगा कि दोनों तरफ से जो भी हमारे पास प्रस्ताव आएगा, मैं माननीय मुख्यमंत्री की सहमति से हम कोई बीच का रास्ता निकालेंगे ताकि वाहन स्वामियों में भी उतना बोझ ना पड़े और हमारी आम जनता यात्रियों में भी कोई ऐसा बड़ा बोझ न पड़े, कोई बीच का रास्ता निकाल के हम सामंजस्य बनाएंगे।
सर, राजधानी देहरादून का जो आईएसबीटी है वो अभी भी किराए पे जा रहा है और ये देखा गया कि आपने स्थलीय निरीक्षण भी किया, स्थिति बेहद खराब आपने भी महसूस किया, अपने अधिकारी को समझाया भी, लेकिन क्या लगता है कब तक निगम के पास अपना बस अड्डा होगा, कब तक आत्मनिर्भर बन पाएगा निगम?
आप जानते हैं कि आईएसबीटी अभी एमडीडीए की प्रॉपर्टी है और एक कंपनी उसका संचालन कर रही है। मैंने औचक निरीक्षण भी किया था और शायद आपको जानकारी होगी, उसके बाद काफ़ी वहाँ परिवर्तन भी हुआ है और परिवर्तन करने की आवश्यकता है। मैंने ड्राइवरों से बात करी, पैसेंजर से बात करी, यात्रियों से बात करी, कंडक्टरों की, ड्राइवरों की स्थिति को भी मैंने आकलन किया। मैं चाहता हूं कि कर्मचारियों में भी ऊर्जा भरूं, ईमानदारी से काम करें। हम सबके समन्वय से मेरा प्रयास है कि आने वाले समय में रोडवेज की स्थिति भी ठीक हो, आईएसबीटी की स्थिति भी ठीक हो। मैंने ट्रांसपोर्ट नगर के डिपो का भी मैंने निरीक्षण किया, मैंने श्रीनगर का किया, रामनगर का किया, काशीपुर का किया। मेरा प्रयास है लगातार कि मैं रोडवेज की स्थिति को और उनके डिपो की स्थिति को भी ठीक करूं और जल्दी ही आपको सकारात्मक प्रयास दिखेगा।
हल्द्वानी आईएसबीटी को लेकर क्या अपडेट है अभी तक, क्योंकि बहुत लंबे टाइम से चल रहा है।
हल्द्वानी आईएसबीटी का मामला माननीय उच्च न्यायालय में लंबित पड़ा है और मैं अपने विधि, जो जानकार हैं उनसे मैंने बात कर रखी है कि इस मामले को भी आप जल्दी से जल्दी निपटाएं। जैसे ही माननीय उच्च न्यायालय से ये मामला निस्तारित होगा तो आईएसबीटी हल्द्वानी का मार्ग भी प्रशस्त होगा।
सर, एक बड़ी चीज़ ये है कि पहाड़ों में बसें चलती हैं अपनी रोडवेज की, और ये देखा गया है कि जो बसों की स्थिति है बहुत बेहतर नहीं है और यही वजह है कि दुर्घटना बहुत ज़्यादा होती है। क्या लगता है कुछ नई बसेस आप लोग लेंगे इस बार?
इस बार हम प्रयास कर रहे हैं कि नए वोल्वो आएँ, इलेक्ट्रिकल बसें आएँ, सीएनजी की बसें आएँ। अभी प्रस्ताव है, अभी चूँकि मुझे भी एक माह हो रहा है विभाग में और मैंने पूरे विभागों का और जो आकलन किया है उसकी मैंने पूरी समीक्षा की है, अधिकारियों के साथ बैठ के, कर्मचारियों के साथ बैठ के। आने वाले समय में हम परिवहन विभाग को ही नहीं, रोडवेज को भी एक अच्छी स्थिति में लाएंगे, मैं आपको विश्वास दिलाता
दुर्घटनाओं को रोकने के लिए क्या प्रयास किए जाएंगे, क्योंकि देखा गया दुर्घटनाएं बहुत ज़्यादा होती हैं खासतौर से पहाड़ी मार्गों पर।
हूँ। दुर्घटनाएं होने का जो मूल कारण है, एक तो गाड़ियों की फिटनेस ठीक नहीं होती है, और इस बार हम ग्रीन कार्ड की व्यवस्था हमने शुरू कर दी है। जब तक गाड़ी की फिटनेस नहीं होगी, जब तक उसके कागजात पूरे नहीं होंगे, तब तक उस व्यक्ति को ग्रीन कार्ड नहीं मिलेगा। नंबर एक तो कारण यह है। दूसरा जो जाम लगता है, जाम के कारण फिर गाड़ियाँ छः छः सात सात आठ आठ घंटे रुकती हैं, किसी की ट्रेन छूटती है, किसी की बस छूटती है, किसी का जहाज़ छूटता है। फिर क्या होता है कि ड्राइवर तेज़ी से गाड़ी ले जाता है, देर में गाड़ी ले जाता है। तो इन चीज़ों को भी रोकने का पूरा प्रयास किया जा रहा है। इस बार हमने नई चौकियों का गठन कर रहे हैं। चौकियों में चेकिंग व्यवस्था दुरुस्त होगी। चौकियों में हम पेयजल की व्यवस्था, शौचालय की व्यवस्था, मेडिकल व्यवस्था, सभी व्यवस्थाएं हम एक जगह सुरक्षित करके हम इस बार चारधाम यात्रा में सुरक्षित यात्रा के लिए हम कटिबद्ध हैं। यह मेरा प्रयास होगा।
समाज कल्याण विभाग घोटाला, आपको याद होगा उसमें घोटाला हुआ था, क्या उसकी आप जांच कराएंगे? अब मंत्री के खिलाफ, जो पूर्व मंत्री हैं उनके खिलाफ भी आप कार्रवाई करेंगे?
देखिए, जो मैंने अध्ययन किया है अपने समाज कल्याण विभाग में, छात्रवृत्ति घोटाला जो पाँच छः साल पहले हुआ है, यद्यपि वो मामला उच्च न्यायालय में लंबित है और कई अधिकारियों के साथ खिलाफ एसआईटी का गठन भी हुआ, विजिलेंस की भी जांच हो रही, कई अधिकारी जेल भी गए हैं। और मेरा मानना है कि अब मैंने ये सुनिश्चित कर दिया है कि चाहे बच्चों का वजीफा हो, सीधे ऑनलाइन उनके खाते में जाएगा। जितनी भी पेंशन्स हों वो वन क्लिक के साथ पहली तारीख को साढ़े सत्रह लाख लाभार्थियों के खाते में जाएंगी, कोई लीकेज नहीं होगा। मगर जो पुराना मामला चल रहा है, चूंकि वो न्यायालय में लंबित है, उसके बारे में मैं कुछ नहीं कहूँगा, मगर अब ये दोहराया नहीं जाएगा। ये अधिकारियों को सख्त निर्देश दिए गए हैं, जो निर्देशों का पालन नहीं करेगा उसको सख्ती से मैं बख्शूंगा नहीं, ये भी मैंने सुनिश्चित कर दिया है।
सर, अगर कोर्ट दोषियों का नाम खुलकर सामने रखता है तो क्या आप लोग कार्रवाई करेंगे? बड़ी कार्रवाई, एक तो होती है केवल कार्रवाई, एक होती है कड़ी कार्रवाई।
यदि न्यायालय का कोई निर्देश होगा उसका ईमानदारी से पालन किया जाएगा।
उद्योगों को लेकर बात करेंगे सर। मंत्री जी, उद्योग हम उत्तराखंड में आए थे और उनको सुविधाएं न मिलने के कारण वो उद्योग वापस जा रहे हैं, क्या इसमें आप लोगों ने कदम उठाया है?
देखिए, उद्योग हमारे दो स्तर के हैं, एक मैदानी क्षेत्र में और एक पर्वतीय क्षेत्र में। पर्वतीय क्षेत्र में हमने हिल स्कीम लागू की थी और थर्टी परसेंट मार्जिन मनी और सिंगल विंडो सिस्टम के माध्यम से हमने लघु और कुटीर उद्योग लगाने का हमने संकल्प लिया था और बहुत से उद्योग लगे भी, मगर कुछ दिनों बाद चाहे वो थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन हो, चाहे अन्य जो भी स्थितियां रही हों, उद्योग हमारे बंद हुए। बहुत से लोगों ने प्लेन्स में सब्सिडियां भी ली और उद्योग वाइंड अप हुए। नारायण दत्त तिवारी जी के ज़माने से ही उद्योगों का यहाँ विकास हुआ। हरिद्वार है, उधम सिंह नगर है, हमारा सिडकुल बना, मगर आज वास्तव में अभी पर्वतीय क्षेत्र में उद्योग लगाने की आवश्यकता है। हम जब तक वहाँ के बेरोजगारों को उद्योगों में, गृह उद्योगों में, कुटीर उद्योगों में, खादी ग्रामोद्योग के माध्यम से जब तक हम रोजगार नहीं देंगे तब तक खाली भाषणों से पलायन रुकने वाला नहीं है। और पलायन को रोकने के लिए हमको पहाड़ में ही रोजगार सृजन करना पड़ेगा। उसके लिए मेरा विभाग और मैं लगा हुआ हूँ।
कमी किसकी देखते हैं, आखिरकार कहाँ कमी रह गई कि अभी तक जो पहाड़ों में पलायन नहीं रुका और उद्योग हैं, हालांकि गए जरूर पहाड़ों में, लेकिन उन उद्योगों का भी पलायन हो गया, किसकी कमी मानते हैं?
देखिए, पलायन कई स्तर से हैं। उद्योग लगाने वाले की भी कमी है, देखभाल की भी कमी है। पहाड़ों में जो उद्योग लगते हैं उसकी जिम्मेदारी बैंक की हो जाती है। जैसे मेरा प्रधानमंत्री रोजगार योजना है, मुख्यमंत्री रोजगार योजना है, हमारा विभाग अर्जी कलेक्ट करता है, सीडीओ की अध्यक्षता में वो बैंक को चली जाती है अर्जी, और जब बैंक को चली जाती है फिर बैंक पर निर्भर हो जाता है कि वो कितना लोन दे रहा, दे रहा नहीं दे रहा, कब दे रहा है। यदि हम समयबद्ध तरीके से उसको टाइम बाइंड करें और हम उद्योग लगाएं, उसका उत्पादन शुरू करें, उसकी बिक्री की व्यवस्था करें, उसके सभी हम जितने भी सुविधाएं होती हैं यदि हम उसको समयबद्ध तरीके से उसको मदद करेंगे तो उद्यमी को लगेगा कि मेरी मदद हो रही है। और जब उद्यमी को छोड़ दिया जाता है तो थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन तक तो उद्योग बंद हो जाते हैं। और होता क्या है कि सब्सिडी सीज हो जाती है, फिर आरसी जारी हो जाती है, तो दूसरा व्यक्ति भी फिर उद्योग लगाने की हिम्मत नहीं करता है। और इस बार हम ये विश्वास दिलाते हैं अपने उद्यमियों को कि हम सिंगल विंडो सिस्टम के हिसाब से 10 करोड़ तक के उद्योग को मैं एक हफ्ते में निस्तारण करने के लिए मैंने अपने पूरे टीम को निर्देश दे दिए हैं। और जो मैं वन डिस्ट्रिक्ट टू प्रोडक्ट और ये जो जितने सहायक उद्योग हैं हमारे, इनके लगाने के लिए भी हम कटिबद्ध हैं।
मंत्री जी, आपने उद्योगों की बात करी, आप single window system, single window system को आप क्या समझते हैं? किस तरह का single window system? Pollution, electrical, उनके फैक्ट्री एक्ट्स, ये सारे के सारे एक विंडो में होने चाहिए नहीं?
बिल्कुल होने चाहिए, इसीलिए तो प्रयास हो रहा। देखिए, आप
पर है नहीं। 21 साल हो गए उत्तराखंड को मंत्री जी, और ये प्रयास वर्ड खत्म नहीं हुआ, पर उद्योग चले गए यहाँ से।
आप विश्वास दिलाता हूँ, मेरे को भी एक महीना हो रहा है, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि मेरे का जो कार्यकाल होगा उसमें आपको उद्योग भी देखेंगे, उद्योगपति भी देखेंगे।
लेकिन पाँच सालों से आप ही की सरकार थी, उसके ये कहा जा सकता है एक बड़ा इवेंट राजधानी देहरादून में कराया गया कि जितने भी उद्योगपति हैं वो राजधानी देहरादून पहुंचे और उत्तराखंड में अपना इन्वेस्ट करें। हालांकि एमआईयू बहुत सारे साइन किए गए, लेकिन उद्योगपति ना तो उत्तराखंड पहुंचे, केवल कागजी कार्रवाई की।
ये आप ठीक कह रहे हैं, तीन हज़ार करोड़ का एमओयू भी हुआ, उतना बड़ा इन्वेस्टर हुआ हमारा, उद्योगपति भी आए, माननीय मोदी जी भी आए, मगर कोरोना के कारण हम सब इस स्थिति से वाकिफ हैं।
कमी सरकार की मानते हैं आप अपनी?
कोरोना ने हमारे वहाँ विश्व में तो जो हुआ हुआ, उत्तराखंड में चाहे पर्यटन सेक्टर हो, चाहे उद्योग सेक्टर हो, चाहे हमारा परिवहन सेक्टर है, ये सब अफेक्टेड हुआ है। जिस कारण जो हमारे उद्योगपति यहाँ उद्योग लगाना भी चाह रहे थे, उनको कोरोना के कारण वो इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं मिल पाया, जिसके कारण आज हम इस दिक्कत में हैं। आने वाला समय स्वर्णिम होगा, मुझे ऐसा लगता है। देखिए, रणनीति तो पहले से तय है कि ये जो स्थानीय उद्योग हैं उनमें हम अपने सत्तर प्रतिशत स्थानीय बेरोजगारों को रोजगार देंगे, मगर जब हमारे उद्योग चलेंगे तब। और उसमें भी दो चीज़ें हैं, एक टेक्निकल स्टाफ है, एक नॉन टेक्निकल स्टाफ है। तो नॉन टेक्निकल स्टाफ में तो लोगों को रोजगार स्थानीय लोगों को दिया ही जाता है, मगर जो टेक्निकल स्टाफ है, इंजीनियरिंग स्टाफ है, उसमें सभी लोग आते हैं। हमारा प्रयास होगा कि सत्तर प्रतिशत का जो हमारा ये लक्ष्य है, इसको भी हम पूरा करेंगे।
मंत्री जी, चंपावत से मुख्यमंत्री जी इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं, एक सुगबुगाहट है भीतरघात की, तो आपको क्या लगता है उनका सेफ सीट मानी जाएगी?
मुझे इस बार लगता है कि खटीमा वाले ही इस बार चंपावत जिताने के लिए जाएंगे, अपनी भूल सुधारेंगे। ऐसा ऐतिहासिक निर्णय हमारे चंपावत के माननीय विधायक जी कैलाश गहतोड़ी जी ने लिया है और चंपावत के लोग ये सौभाग्य मान रहे हैं कि हमारे वहाँ विधायक नहीं मुख्यमंत्री आ रहा है। बिल्कुल पिछड़ा हुआ क्षेत्र चंपावत है, नेपाल सीमा से लगा हुआ है और लोग विकास की बाट जो रहे हैं, कोई शंका नहीं है। ऐतिहासिक विजय माननीय मुख्यमंत्री जी की होगी।
मतलब उनका प्रेम जो है चंपावत के लिए ज्यादा होगा मुख्यमंत्री जी का।
माननीय मुख्यमंत्री पूरे प्रदेश के हैं, उनका पूरे प्रदेश के लिए होगा, उनका पूरा प्रदेश के लिए होगा।
तो इसीलिए मैं पूछ रहा हूँ कि उनका वहाँ के लोगों में इतनी खुशी की लहर, तो इसीलिए मैं पूछ रहा हूँ कि उनका वहाँ के लोगों में इतनी खुशी की लहर क्यों?
मगर जब चंपावत से आप विधायक रहेंगे तो विशेष प्रेम तो होगा ही भाई। इतना तो आप जानते हैं कि जब चंपावत नहीं, मैं नहीं कह रहा हूँ, खटीमा तो उनका गृह क्षेत्र है, उनका घर है।
तो खटीमा से प्रेम खत्म हो गया अब।
घर वाले कभी नाराज भी हो जाते तो घर वालों से नाराज आदमी नहीं होता है, ऐसी बात नहीं है। मगर इस बार खुद घर वाले जिताने जाएंगे, अपनी भूल सुधारेंगे।
सर, एक इन दिनों राजनीति में एक अलग बात उठकर आ रही है कि कांग्रेस के कोई बड़े चेहरे हैं, बड़े नेता हैं, वो बीजेपी में शामिल होने जा रहे हैं, क्या है कुछ ऐसा?
कांग्रेस नेपथ्य में है तो बहुत से लोग आना चाह रहे हैं, अपना भविष्य सुधारना चाह रहे हैं। उनको पता है अब उत्तराखंड में कांग्रेस का कोई भविष्य नहीं है, देश में कोई भविष्य नहीं है। जो नेता अपना भविष्य तलाश रहे हैं वो भाजपा की तरफ आ भी सकते हैं।
तो भाजपा में सब माफ है, अगर वहाँ कांग्रेस में कुछ किया हो तो भाजपा में सब माफी मिल जाती है।
ये हमारे राष्ट्रीय नेतृत्व का निर्णय होता है। अगर राष्ट्रीय नेतृत्व चाहेगा, हमारा संगठन चाहेगा तो वो निर्णय लेगा।
चलिए, ये मंत्री जी, कई मंत्रियों की नाराज़गी दिखाई दी है कि मंत्रालय सही से नहीं बटे और काफ़ी मंत्री नाराज़ भी लगते हैं।
मुझे तो नहीं लगता है कि कोई मंत्री नाराज है और मैं तो सबसे ज़्यादा खुश मंत्री हूँ आपके सामने।
अच्छा, चलिए, पार्टी में मतलब सब कुछ ठीक चल रहा है।
सब ठीक चल रहा है।
चलिए, हमारे को मतलब सूचना ये मिली थी कि कहीं ना कहीं हमारे भी सूत्र आप, आप ही के सूत्रों में से होते हैं कि जहाँ थोड़ा सा नाराज़गी दिखाई दे रही थी।
सभी माननीय मंत्री जी को अच्छे विभाग मिले हैं, जिम्मेदारी के विभाग मिले हैं और हमारा काम है कि हम पार्टी को मजबूत करें, संगठन को मजबूत करें, विकास को आगे ले जाएं। जो हमारा दृष्टि पत्र है, जो हमारा संकल्प पत्र है, उसको हम ईमानदारी से लागू करें। सबके पास पर्याप्त विभाग हैं, अच्छे विभाग।
चलिए, बैकलॉग जो है पिछले पिछला बैकलॉग जो सैलरी का बैकलॉग है वो जल्दी आप बोल रहे हैं कंप्लीट हो जाएगा।
रोडवेज में मात्र अब एक महीने का बैकलॉग है, उसको भी मैं जल्दी पूरा करने जा रहा हूँ।
रोडवेज में जल्दी पूरा हो जाएगा, मतलब मान के चलें कि छः महीने के अंदर सारे बैकलॉग कंप्लीट हो जाएंगे।
तीन महीने के अंदर पूरा हो जाएगा।
चलिए, मंत्री जी से हमने सीधा तीन महीने का कमिटमेंट ले लिया है, तो आपके विभाग में ये आपका ये बयान हमारे पास रिकॉर्डेड रहेगा और तीन महीने कंप्लीट होते हैं हम आपका ये बयान चलाएंगे भी।
ठीक है।
जी, तो
तो ये थे हमारे साथ मंत्री चंदन राम दास जी, जिन्होंने बताया कि 100 दिन के भीतर वो बेहतर काम करेंगे और साथ ही दिखाएंगे कि किस तरीके से विभागों को चलाया जाता है। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।
नमस्कार।